Hello everyone, welcome back to Deepa ke Vyanjan channel. आज जो मैं रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ वो है व्रत की रेसिपी, जिसे बनाना काफ़ी आसान है और काफ़ी कम टाइम में बनकर तैयार होता है। तो चलिए शुरू करते हैं।
यहाँ पर मैं बनाऊंगी कद्दू वाले समा के चावल, जिसे आप व्रत में आराम से खा सकते हैं। तो मैंने लौकी ले ली है, आधी लौकी को मैं छीलकर और काट लूँगी। लौकी को छीलने के बाद आप इसे धो लें। कभी भी लौकी को काटने के बाद ना धोएं। अब हम लौकी के छोटे छोटे पीसेस तैयार करेंगे। अब लौकी को इस तरह से बारीक काटें, जिससे ये समा के चावल के साथ अच्छी तरह से कुक हो जाए। लौकी कट चुका है, तो अब हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। अब मैं लूँगी सावा का चावल। सावा का चावल स्वास्थ्य के लिए काफ़ी अच्छा होता है, तो मैंने यहाँ पे लिया है हाफ कप सावा का चावल। सावा के चावल को मैंने एक पानी से धो लिया है। वैसे आप बिना धोए भी इसे यूज़ कर सकते हैं। अब गर्म कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच आप ले लें घी। यहाँ पे मैंने मिर्ची ली है, हरी मिर्ची यदि आप खाते हो तो ज़रूर डालें। तेल को गर्म होते ही इसमें डाल दें आधी छोटी चम्मच साबुत जीरा और एक हरी मिर्च। सबको अच्छी तरह से भून लें। अब इसमें डाल देंगे लौकी। जो लौकी हम लोग काट के रखे थे उसी लौकी को इसमें ऐड करें। तड़के के साथ लौकी को अच्छी तरह से मिक्स करें और इसे कवर करके लो फ्लेम पर कुक कर लें। बीच में लौकी को चेक करते रहें, वैसे ये अपने ही पानी में कुक हो जाता है। अब इसमें डाल दें Sendha namak. वापस से ढक्कन लगाएं और इसे लो फ्लेम पर थोड़ी देर के लिए कुक कर लें। जब लौकी आधी कुक हो जाए, अब हम इसमें डाल देंगे सावा का चावल। सावा का चावल बहुत कम समय में कुक होकर तैयार हो जाता है, इसलिए जब लौकी आधी से अधिक पक जाए तब आप इसमें सावा का चावल ऐड करें। सभी को मिला दें और इसमें डाल दें आधा कप पानी। वापस से अच्छी तरह से मिक्स करें और इसे लो फ्लेम पर ढककर कुक करें। अब हम बना लेते हैं मीठे में हलवा। मैं यहाँ पर सिंघाड़े के आटे का हलवा बनाऊंगी, तो मैंने यहाँ पे लिया है हाफ कप सिंघाड़ा का आटा। घी को गर्म करें और इसमें आटे को कुछ देर के लिए फ्राई कर लें। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें। धीरे धीरे सिंघाड़े का आटा भूनकर इस प्रकार से रंग ले लेगा। अब इसमें ऐड कर दे शुगर। जितनी चीनी आप खाना पसंद करते हो इसमें चीनी ऐड करें। चीनी को अच्छी तरह से आटे के साथ मिक्स करें। अब इसमें डाल देंगे दूध। यहाँ पर मैंने हाफ कप आटे के लिए एक कप दूध का यूज़ किया है। अब इसे अच्छी तरह से दूध में मिक्स कर लें। जैसे जैसे दूध सिंघाड़े के आटे के साथ मिक्स होगा ये गाढ़ा होता चला जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से इसकी कंसिस्टेंसी हो जाएगी। गैस का फ्लेम लो रखें। सिंघाड़े के आटे का हलवा मिनटों में बनकर तैयार हो जाता है और खाने में काफ़ी स्वादिष्ट होता है। इधर अब हम सावा का चावल और लौकी भी चेक कर लेते हैं। सावा का चावल हार्डली दस मिनट में बनकर तैयार हो जाता है।
अब हम व्रत में खाने के लिए आलू की एक सूखी जीरे वाली सब्जी बनाएंगे। एक चम्मच घी में डाल दें आधी छोटी चम्मच जीरा और एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई। जैसे घी गर्म हो जाए अब इसमें डाल दें आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। यदि आप लाल मिर्च पाउडर खाते हो तो ज़रूर डालें। अब इसमें उबले हुए आलू डालें और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें। आलू को अच्छी तरह से फ्राई करें। अब इसमें डाल दें Sendha namak. आलू को तब तक फ्राई करें जब इसके ऊपर ब्राउन क्रिस्पी लेयर आ जाए। यहाँ पर ऐड करेंगे हम बारीक कटी हुई धनिया पत्ती, इससे इसका टेस्ट काफ़ी इन्हांस हो जाता है। सबको मिला दे अच्छी तरह से। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें। अब ये आलू बनकर तैयार है। यहाँ पर गैस का फ्लेम बंद कर दें। गैस बंद करने के बाद अब इसमें डाल दें नींबू का रस। मिला दें सबको अच्छी तरह से। ये आलू की सूखी चटपटी सब्जी बनकर तैयार है। इस सब्जी के साथ खाने के लिए अब हम Thali pith बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पे मूंगफली को रोस्ट कर लिया है। यहाँ पर मैंने हाफ कप बड़े वाले साबूदाने को पानी में सिर्फ भिगो कर रखा था। आप बिना भिगोए भी इसका पाउडर बना सकते हैं। अब इसे मिक्सर ग्राइंडर में डालें और इसका एक फ़ाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लें। हाफ कप साबूदाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ का आलू को उबाल कर मैश कर लिया है। अब इसमें डाल दें सिंघाड़े का आटा हाफ कप। अब डाल दें बारीक कटी हुई धनिया पत्ती और Sendha namak. यहाँ पर मैंने मूंगफली का पाउडर भी बनाकर इसमें मिक्स किया है। सबको मिला दें अच्छी तरह से। मोइन के लिए मैंने यहाँ पे डाला है एक चम्मच घी। आटे को अच्छी तरह से गूंद लें और इसके छोटे छोटे लोई तैयार कर लें। अब आप इसे बटर पेपर में या फिर किसी प्लास्टिक में रखकर इसके रोटी तैयार कर लें। इसे आप बेलन की मदद से काफ़ी आराम से बेल सकते हैं। साबूदाने के पराठे को इवन शेप देने के लिए मैं इसे कटोरी से कट कर लूँगी। इससे ये गोल गोल दिखेंगे और देखने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा। साबूदाने के इस पराठे को Thali pith के नाम से भी जाना जाता है। इस प्रकार से हमारे साबूदाने के पराठे बिलकर तैयार हो चुके हैं। अब चलते हैं तवे की तरफ। तवा को गर्म कर ले। अब इसमें डाल दे एक चम्मच घी। अब बहुत सावधानी पूर्वक Thali pith को तवे के ऊपर डालें। अब इसे पलटते हुए दोनों तरफ से सेक लें। अब इस पराठे में थोड़े थोड़े घी डालें। घी डालकर इसे दोनों तरफ लगाते हुए सेक लें। जब भी आप व्रत के लिए थाली तैयार कर रहे हो, Thali pith को हमेशा लास्ट में तैयार करें। Thali pith ठंडा होने पे थोड़ा चूई हो जाता है, इसलिए खाने से दो या तीन मिनट पहले ही आप इसे बनाएं। अब हम व्रत की थाली अरेंज करेंगे। तो मैंने यहाँ पे डाला है सावा का चावल लौकी के साथ, साथ में डाला है हलवा और यहाँ पे क्रिस्पी चटपटे आलू, साथ में रखा है Thali pith जिसे मैंने साबूदाने और आलू से बनाया है। व्रत की ये थाली बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। हैप्पी नवरात्रि।